हेलो स्टुडेंट्स वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल रूप हमारे एजुकेशन फार यूपर बच्चों आपके फिलेमिंगो बुक का पार्ट फस्ट मैंने पढ़ा दिया था और आज हम लोग पार्ट सीकेंड पढ़ेंगे इस पार्ट सीकेंड को पढ़ने से पहले अगर आपने फर्स्ट पार्ट को न देखा हो न पढ़ा हो तो उसे आप अवश्य पढ़ लीगी तो आएए हम second part start करते हैं तो बच्चों second part आपका शुरू होता है My last French lesson से My last French lesson why I hardly knew how to write मेरा अंतिम French lesson ये यम हैमल जो teacher है उन्होंने जब बच्चों के सामने, students के सामने कहा कि ये मेरा अंतिम French lesson है उसको student French ने सुना और कहा क्यों मैं मुश्किल से ही लिखना जानता था और मैं अब आगे नहीं सीख सकूँगा और I must stop it there और मुझको अब तबरुक जाना चाहिए कि अब ना पढ़ें Oh how sorry I was for not learning my lessons कर वो बहुत खेद बिक्त करता है कि मैंने अपने पाठ को नहीं लर्न किया इसका मुझे बड़ा अपसूर्स है Farsaking birds eggs are going sliding under the star कि मैं पच्छियों के अंडे खोजने और star पर slide करने के लिए जाने की वज़े से अपने पाठ को नहीं सीख पाया My books that had seemed such a nuisance a while ago so happy to carry my grammar and my history of the saints were old friends now that I could not give up और कहता है आगे कि मेरी पुष्टके जो कि मुझे बहुत nuisance माने कष्ट दायक परतीत होती थी कुछ समय पहले बहुत भारी परतीत होती थी ले चलने में मेरी grammar की book और मेरे महापुर्सों का इतिहास ये हमारे पुराने मिद्र थे और अब मैं इनको नहीं त्याग सकता I could not give up give up माने त्यागना I am humble to the idea that he was going away और यह विचार की हैमल भी जा रहे थे that I should never see him again और मैं पुना उनको नहीं देख पाऊंगा made me forget all about his ruler and how crank के हिवाज इन इस विचार ने मुझे उनके ruler के विचे मैं ruler माने पटरी जिससे मारते थे उस पटरी और कितने संकी थे इन सबी चीजों को मुझे भूला दिया ओके जब यह विचार या यह जानकारी ले फ्रेंज स्टुडेंट को होती है कि अब वो नहीं पढ़ाएंगे जा रहे हैं तब जो भी ruler से उनको मारते थे और crank की संकी टाइब के थे इन सभी चीजों को वाई स्टुडेंट भूला देता है पूर मैन इट वाज अनर अब दिस लेशन दाइट पूट अन इस फाइं संडे कलास और यह जानकारी उस टीचर को कहता है कि यह इस अंतिम पाट के सम्मान में था कि उन्होंने संडे के कलाथ को पूटान कर लिया था यानि उस कपड़े को पहना था जो वो जन्रली संडे को पहनते थे और नाव आई अंडरिस्टेंड वाई दा ओल्ड में अब दे विलेज विलेज वियर सीटिंग दियर इन दा बैकाब दा रूम और कह रहा है कि अम मैं समझ सकता था कि जो गाओं के बुजूर्ग लोग थे वोएं भी कमरे के बैक सिप पर बैक यानि पीछे क्यों बैठे हुए थे इट वाज बीकाज दे वर सारी टू आट दे हैड नाट गान तो स्कूल मोर और बताता है फ्रेंज स्टुडेंट कारण ये था कि वह लोग भी अपना दुखी आप सोच पर कट करते थे कि वह इसके पहले स्कूल को नहीं गए थे और कहते हैं ये उनका एक तरीका था अपने मास्टर जिसने 40 साल तक वफादारी के साथ सेवा की थी उनको उनके प्रति धन्यवाद गयापित करने और अप जो है अपना सम्मान गयापित करने के लिए अपने देश के प्रति जो अब उनका नहीं रहा अर्था दो जो जिले थे जिसमें अलसीस और लोरेन वह अब जर्मनी ने जीत लिया था और उसके अधिन हो गए थे अब फ्रांस जो पहले ये फ्रांस का हिस्सा होते थे अब फ्रांस का हिस्सा नहीं रहे गए तो वाइल आए वाज थिंकिंग आफाल दिस आई हड माई नेम काल करें जब मैं ये सब को सोंच ही रहा था तभी मैंने सुना कि मेरा नाम पुकारा गया अब ये मेरा नमबर था कि मैं जो रिसाइट करूँ अब पार्टिस्टिफल्स के विस्ते में बताऊं कि अगर मुझे ये पता चलता तो मैं बड़े जोर और असपस्ट स्वर से बिना किसी गलती के उस पार्टिस्टिफल्स के जो गंभीर और कथिन रूल्स थे उनको मैं याद करने में पहले समर्थ हो जाता है याई उनको मैं यहाई सिती में जानता तो उनको याद करता है पहले ही याद कर लिया करता है कि पार्टिस्टिपल के उस नियम को जोर से और असपस्ट बना गलती किये हूँ बोलन पाने के लिए मैं क्या नहीं दे चुका होता है मैं सब कुछ अपना लगा देता है उसको सीखने के लिए यदिये पता चलता कि यहां पर फ्रेंच नहीं पढ़ाये जाएगी और यह टीचर नहीं रहेंगे लेकिन मैंने पहले ही सब्दु को मिक्स कर दिया और वहीं पर खड़ा रहा होल्डिंग आंटो माई डिस्क और डिस्क को पकड़े खड़ा रहा मैं हर्ट बीटिंग और नॉट डिरिंग टू लुक अप मेरा हिर्द धलक रहा था और मेरे अंदर यह हिम्मत नहीं थी कि मैं उपर सिर उठा करके देख लेता लेखक देखे कितना सरमाया हुआ है आई हर्ड यहम्मल को माने कहते हैं सुना कि मैं तुमको डांटूंगा नहीं मेरे छोटे फ्रेंड तुम्हें खुद बुरा बहुत काफी बुरा लग रहा होगा सी हाव इट इज देखे क्या है यह कैसे है यह कैसा आप फिल करते हो इब रेड़े भी हैब सेट वर्शल्स बाह आप प्लंटी आप टाइम पर तेक दिन हम लोग अब खुद से यही कहते थे वाहम ता मतलब असाहमती सूचक सब्देवच्चों कि मेरे पास परियाप्त समय है प्लंटी माने परचुर परचुर माने बहुत अधिक मेरे पास बहुत अधिक समय है I will learn it tomorrow और कल सीख लेंगे यही बात हम लोग कहते थे and now you see where we have come out अब देखे अब हम लोग कहां पहुँचे हैं क्या इस्तिती हो गई है ah that is the great trouble with Alcice she puts off learning till tomorrow और Alcice के साथ यही समश्या है कि वह अपने learning आज की learning को tomorrow पर पुट साफ कर देते हैं तुमारों परठाल देते हैं कि कल लर्ण कर लेंगे now these fellows out their will have the rights to say to you और अब वह लोग जो बाहर हैं उनको यह कहने का अधिकार्म होगा कि how is it is कहसे है you pretend to be Frenchman आप एक फ्रांसिशी होने का बहाना बनाते हो and yet you can neither speak nor write your own language फिर भी तुम अपनी भासा को न बोल सकते हो न लिश सकते हो but you are not the worst poor little friend लेकिन poor little friend तुम्ही सबसे खराब नहीं हो we have all a great deal to reproach ourselves with आपके साथ हम में से बहुत से लोग अपने आपको बदनाम करने के लिए हैं and इसमें आपका ही केमल दोस नहीं reproach में बदनाम करना, insulting करना आप अकेले ही नहीं हैं इसमें your parents were not anxious enough to have you learn तुम्हारे parents बहुत ज़्यादा anxious माने चिंते तिया, उच्शुक नहीं थे कि आप सीखें they preferred to put you to work on a farm or at the mills उन्होंने पसंद अधिक पसंद किया कि वो तुमको किसी farm में काम पर लगा दें अथमा किसी meal में लगा दें so as to have a little more money जिससे आप कुछ अधिक पैसा कमा सको यानि आपके parents ने पढ़ाई के वजाए पैसे कमाने पर जादा पैसे कमाने को वरियता दी and I have been to blame also और इसमें मैं अचोता नहीं हूँ मुझे पर भी blame लगना चाहिए I have not often sent you to water my flowers instead of learning your lessons क्या मैंने आपको पराया अपने फोलों में पानी देने के लिए नहीं कहा अपे च्छा कृती की पढ़ने के and when I wanted to go fishing did I not just give you holiday और जब मैं fishing पर जाता था तो क्या आपको किसी holiday नहीं कर देता था आपको छुटी नहीं देता था then from one thing of another इस परकार से एक और फिर दूसरी चीजें घटित होती चलती गई Yem Haimal bent on to talk to the French language और Yem Haimal French language में बात करते चले गई saying that it was the most beautiful language in the world और ये कहते रहे कि संसार में ये सबसे अच्छी भांसा है the clearest सबसे अच्छी भांसा the most logical बहुत ही तार्किक भांसा and we must guard it among us and never forget और इसकी हम लोगों को गाड माने परक्षा है रच्छा करनी चाहिए भूलना नहीं चाहिए because when people are enslaved as long as they hold fast to their language it is as if they had the key to their prism और कहते हैं क्योंकि जब लोग insulated माने दास बना लिये जाते हैं और तब तक भी अपने language में hold बनाये रखते हैं अपनी भांसा में पकड़ बनाये रखते हैं तो उनके पास उस जेल से निकल जाने की कुंजी उनके पास होती है आताद भांसावा कुंजी होती है जिससे हम गुलामी से निकल सकते हैं और इसके बाद उन्होंने गरामर की पुष्टक खोली और मुझको अपना पास पढ़ाया और मुझे आसर है कि मैं कितने अच्छे से उसको समझ सकता था उस दिल और उन्होंने जो कुछ कहा वा बहुत ही सरल परतीत होता था आई थिंक तु दाइट आइड नेवर लिसन तो कर दो ली और करने माँ सोचता हूं कि मैंने भी कभी इतनी साथवानी के साथ नहीं सुना था और उन्होंने कभी इतने अधिक धार के साथ किसी चीज का एक्स्प्लेइन भी नहीं किया था इट सीम्ड आलमोस अज इफ पूर मैं वांटे तो गिवस आल ही निम बफोर गुए और ऐसा परतीत होता था कि जैसे वां पूर मैं जाने से पहले मुझे सब कुछ दे देना चाहता था और एक ही स्टोक में एक ही चौंस में एक ही प्रहार में एक ही क्लास में वां मुझे सब कुछ मेरे मैंड में बैठा देना चाहता था After the grammar, he had a lesson in writing. Grammar के बाद, writing की एक lesson उन होने लिए. That day, Yum Haimel had new copies for us written in a beautiful round hand. उस दिन Yum Haimel हमारे लिए नई कापी लाये थे और बहुत ही सुन्दर hand writing में उस में लिखा था. क्या लिखा था? France, Celsace, France, Celsace. ये उस कापी में लिखा हुआ था. They looked like little flags floating everywhere in the classroom. और परते एक जगा एक छोटे से पंखे, फ्लाइक माने जंडे की तरह हुए लाराते हुए पूरे classroom में दिखते थे. हंग फ्राम दा रोड अट दी ताप आर डेस्क. हमारे डेस्क के टॉप पर लगी राड में जंडे के समान लटकते हुए पर्तीत होते थे. आप समस्त देख करके देख सकते थे कि कैसे हर कोई बेक्ती अपने काज में सेट था, लगा था, कितनी क्वाइट इट वाज, कितना सांती था कमरा, the only sound was the scratching of the pens over the paper, paper के उपर pen के scratch करने का, चलाने का ही आवाज होते थी. वन सम बीटल्स फिलिविन बट नो बाड़ी पेड अटेंशन टू देम, एक बार कुछ भाउरे, बीटल्स एक परकार का कीड़ा है, काला काला होता है बला सा, कमरे में उड़कर आया, लेकिन कोई, किसी ने उन पर ध्यान नहीं दिया, not even the littlest one, जो छोटे बच्चे बिलकुल चंटल होते हैं, उनोंनों भी ध्यान नहीं दिया, who were right in tracing their fish rope hooks, जो अपना fish hooks औने मचली को पकरने वाला hooks मना रहे थे, उन लोगों ने भी उस पर ध्यान नहीं दिया, as if that was French too, और ऐसा इस तरह वो कर रहे थे, जैसे मान होगा भी French का हो, on the roof, the pigeons could very low, छटों के ऊपर कबूतर बहुत धीरे-धीरे कू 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 करते थे, and I thought to myself, और French student कहता है, मैंने खुच से सौचा, will they make them sing in German, even the pigeons, क्या Germans के लोग कबूतरों को भी Germans में आवाज करने को कहेंगे, क्या उनसे जर्मन में आवाज कराएंगे, whenever I worked up from my writing, whenever I looked up from my writing, I saw Yem Hamel sitting motionless in a chair and gazing first at one thing, जब मैं अपनी राइटिंग से कभी-कभी ऊपर देख लेता था, तो देखता था कि Yem Hamel बड़े emotionalist मैंने स्थांती के साथ अपने chair पर बैठे थे, and gazing first at one thing and then at another, और कभी एक चीज और फिर दूसरी चीज को देखते थे, as if he wanted to fix in his mind just how everything looked in that little school room, और जैसे देखना चाहते थे कि छोटे सी school room में हर चीज कैसी थी, and with his garden outside the window and his class in front of him, और उनके घर से बाहर उनका बगीचा, खिड़की के बाहर उनका बगीचा और ठीक उसके सामने उनका class, just like that, इस तरह का जैसे वो मानो देख रहे थी, only the desk and benches had been worn smooth, क्या परिबरता नाया था, के वह डेस्क और bench यूज करने से घिस जाना, घिस करके चिकनी हो गई थी, the walnut trees in the garden बाल टालर, walnut tree नियक रोड के पेन जो बगीचे में थे, लंबे हो गए थे, and the hope wine that he had planted himself twinned about the windows of the roof, और hope wine इक परकार के लता है, जिसको उन्होंने खुद प्लांट के अथा लगाया था, वा twin में जुख करके बिंडो से होकर च्छत कर चली गई थी, how it must have broken his heart to leave it all, poor man, इन सभी को छोड़ कर जाना, कैसे उस ब्रक्ती के हिर्दे को तोड़ दे रहा था, तो hear his sister moving in the room above, अपनी sister को उपर room में move करते हुए, packing their trunks और अपनी सभी सामान को, trunks को, sandu को, box को, pack करते हुए, देखना, सुनना, for they must leave the continuous day, ऐसा इसलिए कर रही थी क्योंकि अगले दिन में उस देश को छोड़ देंगे, okay, but he had the courage to hear every lesson to the very first, लेकिन आंत तक उस लेशन को सुनने की साहस थी, but he had the courage to hear every lesson to the very last, आंत तक हर पाठ को सुनने की साहस थी, after the writing, he had a lesson in history, writing के बाद उन्होंने हिश्टी में भी एक lesson लिया, and then the baby chanted their, बाबी, वी, बूवी, इस प्रकार से बच्चों ने अपनी इन अच्छरों का उच्चारन किया, जैसे हम लोग कहते हैं, काका की की कु, या या यू, ठीक, okay, down there at the back of the room, Oldhouser had put on his spectacles and holding his primer in both hands, और नीचे वहां कमरे के back में, Oldhouser भी अपना चस्मा धारण के हुए, अपनी प्राइमर कुष्टक को दोनों हाथ से पकड़े हुए, अच्चरों को इस्टल करते थे, उच्चारन करते थे अपने साथ में, ये कुर्शी दाइट ही तू वास क्राइँ, आप देख सकते हैं, वा भी चिला रहे थे, वाई स्ट्रमबल विद इमोशन, जैसे एमोशन से उनकी आवाज कांपती हो, and it was so funny to hear him, और उनको सुनना बड़ा ही ठनी था, that we all wanted to laugh and cry, कि हम लोग सब हंसना और चिलाना चाहते थे, यानि उनकी आवाज में, जैसे रोधन शिपा हुआ था, oh how well I remember it, कैसे मुझे कितना अच्छी से याद है, that lost lesson, ये लेखक कहता है French student की, मुझे अंतिम लेशन कितनी अच्छी से याद है, okay? आल एट वन दा चर्च कलाक कि स्टक 12, और ठीक बारा बजे चर्च की घंटी बजती है, जन दा एंजलस फिर प्राथना होता है, एंजलस मने प्राथना, प्राथना होता है, at the same moment the tempers of the Prusians returning from drill, और ठीक कुशी समय, जो tempers मने तुरही जो बजाते हैं, की आवाज, पर्सियंस के आर्मी जो लौट रहे थे अभ्यास के बाद, उनकी आवाज सुनाई पड़ती है, शाउंडे डंडर और विंडोज, और वो हमारे खिड़की के अंदर से, अंदर तक आवा जाई, हैमल, यम हैमल स्टूड अप बिरी पेल, हैमल खड़े हो गए, पीले दिखते थे, इन ही चेयर अपने चेयर पर, आई निवर साइ, हम लुक्सोब टॉल, उनको मैंने इतना लंबा कभी नहीं देखा, माई फ्रेंड सेड ही, उन्होंने कहा, कि मेरे मित्रों, आई आई, आई, अपने पूरी शक्तिक को साथ, उन्होंने इप बड़े अच्छरों में लिखा, लार्ज, आई लार्ज, इकोट जितना लिख सकते थे, क्या लिखा, बिबा, लाव फ्रांस, मतलब, बच्चों इसकी जो अर्थ होती है, होता है, फ्रांस, या, लाव लिख रांस, याこの फ्रांस, तर्ज उन्हो लंबे समय तक रहे, और स लिखा, इं लिए लें लिख सकते लिख संगाores, आई, लिखा होता है, भिना की शब द की उन्होंने, इसकी बड़े, और अपने हाथ से एक हाव भाव दिखाया नहीं हाथ हो गयरा हिलाया क्या कहा इसकूल इडिसमिश दियू में गो इसकूल को डिसमिश किया जाता है आप जा सकते हो तो इस परकार से बच्चों यह आपके लेशन दा लास्ट लेशन का सिकंड पार्ट रहा आप इसे पढ़ लिए खोब अच्छे से और इसके बाद आपको मैं कुछ चैना अंसर भेज दूँगा और यद आप नए हो तो आवज सब्सक्राइब कर लें ओके थाइंक्यू पार वाचिंग